अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. तो चलिए आप लोग सबके साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त स्नैक शेयर करती हूँ, जिसे हम कहते हैं nachos. और nachos के साथ मैं बना रही हूँ mexican salsa sauce. ये जो है ना बहुत डिलीशियस, बहुत क्रंची ये सॉस बनती है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ज़बरदस्त लगते हैं ये, खाएं, बच्चों को बना कर दें, क्योंकि अगर हम nachos बाहर से लेने जाते हैं किसी सुपरमार्केट से तो ये बहुत एक्सपेंसिव पड़ते हैं, तो ये कम पैसों में बहुत ज़्यादा बन जाते हैं और घर की चीज़ होती भी साफ़ सुथरी है, तो आप बच्चों को घर में बना कर दें। बहुत ज़बरदस्त। इसका मैं मसाला भी रेडी करूँगी और इसके साथ मैं ये salsasauce भी रेडी करूँगी, आप लोग ज़रूर बनाइएगा। चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, मैंने इसके लिए ले लिया है हाफ़ कप मकई का आटा, ठीक है, मकई का आटा ले लिया है। और मैंने हा वन फोर्थ कप ले लिया है मैदा, मतलब चौथाई कप मैंने मैदा ले लिया और चौथाई कप गंदम का आटा जो हम घर में यूज़ करते हैं, ठीक है। अब मैं इन तीनों को आटे को एक दफ़ा फ्राई पैन में सेक लूँगी, ठीक है, चूल्हे पे सेक लूँगी, बस थोड़ा सा दो चार सेकंड के लिए मैं सेक लूँगी, बस ये थोड़ा गर्म हो जाएगा, नीम गर्म। अब मैंने इसे जो है ना एक बोल में शिफ्ट कर लिया है। अब मैं इस बोल के अंदर थ्री पिंच सॉल्ट ऐड करूँगी, इसमें आटे के अंदर one pinch orange food colour add करूँगी और वन टेबलस्पून ऑयल ऐड करूँगी, ठीक है। अब मैं इसे, इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ टू पिंच बेकिंग सोडा, ठीक है। अब मैंने ये ऐड कर लिया। अब मैं इसे पानी के साथ गूंद लूँगी। ये इतना गूंदना है कि ये देखें इतनी थिकनेस होनी चाहिए, ठीक है। मैंने अभी आपको उंगली रख के दिखाई, बस इतना होना चाहिए। अब मैंने इस आटे के बॉल्स बना लिए और मैं इसको रोटी की तरह बेल रही हूँ। आप देख रहे हैं मैं बेल रही हूँ, थोड़ा पतला बेल लेंगे और इसके चारों साइड से इसे कटिंग कर लेंगे ताकि इसकी शेप जो है ना वो स्क्वायर निकल आए। स्क्वायर निकल आएगी तो इसको nachos की शेप देना आसान हो जाएगा। अब मैंने इसके सारे कोने हटा दिए हैं। अब ये कोने भी बाद में मैं यूज़ कर लूँगी और इसे एक तवे पे सेक लिया, बहुत ज़्यादा नहीं, बस हल्का हल्का सेक लेना है, इसका कोई ऐसा कलर नहीं आ जाए रोटी की तरह, बस हल्का हल्का ऐसे सेक लेना है, जैसे पाँच से दस सेकंड तक ये सिकेगी एक रोटी, ठीक है। अब मैंने इस रो, सारी रोटियां सेक ली हैं। अब मैं इसको एक फ्लैट चीज़ के ऊपर मैंने रख कर और इसे एक दो तह दे दी। अब ये देख रहे हैं मैंने रेक्टेंगल शेप दे दिया है। अब मैं इसको कटिंग कर रही हूँ। ये देखें मैंने एक यूँ कटिंग कर दी, फिर इसके बाद मैंने इस तरह से कटिंग की तो ट्रायंगल शेप निकल आया। अब यूँ करूँगी तो दूसरे ट्रायंगल निकल आएंगे। ये देखिए वापस से मैंने स्टैक बना लिया है।
और अब मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ। बहुत आसान है, जल्दी से बन जाते हैं ये और बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। हम जब सुपर मार्केट्स में लेने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे बिल्कुल छोटा सा हंड्रेड ग्राम का पैकेट या फिफ्टी ग्राम का पैकेट होता है, चार सौ पाँच सौ रुपये का मिल रहा होता है। तो बच्चे ज़िद करते हैं देख के, मेरा भी बेटा ज़िद कर रहा था तो मैंने उसे घर में बना कर दिए। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोग के साथ भी ये recipe शेयर करती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे ये ट्रायंगल शेप निकल आए हैं। अब मैं इसका salsasauce रेडी कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने एक प्याज, एक टमाटर, दो ग्रीन चिलीज़, धनिया और ये सब मैंने चॉप कर लिया है। आप देख रहे हैं मैंने सारा चॉप करके डाल दिया। एक लेमन जूस भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसके अंदर बीज नहीं डालिएगा, लेमन जूस सिर्फ ऐड कर लीजिएगा एक, मतलब एक लेमन ले लीजिए, उसका जूस निकाल लीजिए बस, ठीक है। जैसे मैं अभी ये भी कर रही हूँ। अब इसके अंदर मैंने quarter tablespoon salt add कर दिया, आप अपने हिसाब से ऐड कर लीजिए। और मैंने quarter tablespoon red chilli powder और टू टेबल स्पून मैंने इसके अंदर केचप ऐड कर दिया। कुछ भी ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, आप लोग बना के खाएँ। ये बाहर से भी ज़बरदस्त ये salsasauce रेडी होता है, आप लोग ज़रूर बना के खाइएगा। और देखिए मैंने इसे अच्छा सा मिक्स दे दिया है, बहुत ज़बरदस्त, बहुत क्रंची बनते हैं ये, ठीक है। अब ये बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसका मसाला बहुत ज़्यादा तीखा नहीं बनाऊंगी क्योंकि उसके अंदर भी लाल मिर्चें हैं, तो बस मैं ज़्यादा तीखा नहीं बनाऊंगी, तो इसलिए मैंने, अ, चिकन पाउडर, अ, ले लिया था मैंने one tablespoon, half tablespoon मैंने रेड चिली पाउडर और क्वार्टर टेबल स्पून मैंने इसके अंदर सॉल्ट डाल दिया और ये मसाला भी मेरा रेडी हो गया है। मैं मैक्सिकन मसाला बनाने वाली थी, लेकिन बच्चे शौ-, बहुत तीखा नहीं खा सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे जो है ना हमारे पास salsasauce भी है, तो बस फिर ये मैंने हल्का सा मसाले वाला सीजनिंग रेडी कर लिया। अब मेरा ऑयल गर्म हो गया था, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, इतना कि इसके अंदर ये डिप हो जाए, ठीक है। अब मैंने ये एक एक करके मैं डालती गई हूँ, ऑयल गर्म था, अब मैं एक एक करके डाल रही हूँ इसके अंदर nachos जो मैंने कटिंग किए थे। अब इसको मैं बहुत ज़्यादा लाल नहीं करूँगी, जलाऊँगी नहीं, बस ये थोड़े से आपको लगेंगे क्रिस्पी होने लगे हैं, उस स्टेज पे मैं इसे निकाल लूँगी बाहर। आप ये देख रहे हैं मैं इसे हिला रही हूँ तो टूट नहीं रहा है, इसका मतलब ये क्रिस्पी हो गए। तो जब ये क्रिस्पी हो जाएंगे मैंने इसे निकाल लिया है, ठीक है। कुछ लोग इसे फोक करते हैं, फोक से जो है ना, अ, अ, मतलब मारते हैं और इसको बोलते हैं कि ये फूले नहीं, फूलेंगे नहीं, फोक मारने से ये फूलते नहीं हैं। लेकिन नहीं, देखिए मेरे तो मैंने फोक भी नहीं मारा, फिर भी जो है ना ये नहीं फूल रहे। तो बस ऐसे ही है कि फोक ज़रूरी नहीं है आप फोक लगाएं, ऐसे भी हो जाएंगे। अब आप ये देख रहे हैं कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है इसकी, कितने ये क्रिस्पी बने हैं, ज़बरदस्त। ओ my goodness, बहुत ज़बरदस्त, बच्चों को बहुत अच्छे लगेंगे, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वाह जी वाह, बहुत अच्छी आवाज़ आ रही है।
अब देखिए ये मेरे रेडी हो गए। अब मैं इसके अंदर जो ये मैंने मसाला बनाया था वो मैं ऐड कर देती हूँ। इसे अच्छा सा टॉस दे दूँगी। आप ये देख रहे हैं मैं इसे टॉस कर रही हूँ, ये टॉस कर लीजिए। इसके बाद इसे सर्व कीजिए बच्चों के आगे, बच्चों की प्लेट्स में सर्व कीजिए ताकि बच्चे दिल खुश होके खाएंगे। मैंने बनाए, बच्चों को बहुत अच्छे लगे, बच्चे माशाअल्लाह बहुत डिमांडिंग कर रहे थे। नेक्स्ट टाइम मैं चीज़ सॉस भी बना के दिखाऊंगी इंशाअल्लाह ताला। और ये देखें खाने के लिए अब बिल्कुल तैयार है। ये देखें, ओ माय गुडनेस, बहुत ज़बरदस्त बने थे। इस तरह से आप nachos के ऊपर रखिए ये salsa sauce और मज़े लेके खाइए, ज़बरदस्त। इवन जो है ना हम लोग वहाँ जाते हैं, मूवीज़ में जाते हैं, वहाँ पे फोर्टीन हंड्रेड के इतने से मिलते हैं हमें nachos. तो इससे अच्छा हम घर में बनाएं, बच्चों को खिलाएं, खुद खाएं। आप लोग भी ऐसे कीजिए कि आप लोग भी घर में बनाएं, बच्चों को खिलाएं, खुद खाएं। आप लोगों को मेरी ये वीडियोस कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे। दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।